नमस्कार, आप सभी को स्वागत है मेरे चैनल पे। तो आज बहुत ही नया और यूनिक रेसिपी के साथ आई हूँ, तो वीडियो पे कंटिन्यू बने रहिए। और देखिए ये फूल है पाकर या फिर इसे पकरिया या फिर फुटकल के नाम से जाना जाता है और ये झारखंड में प्रसिद्ध है। अगर यदि आप लोग झारखंड से होंगे और ये रेसिपी देखे होंगे और अगर यदि आप लोग बनाए होंगे तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा कमेंट करके। और इसका जो पेड़ होता है वो पीपल का पेड़ जैसा होता है और जो नया पत्ता आता है ना तो उसी का ये रेसिपी बनता है और इसे पाकर या फुटकल के नाम से लोग जानते हैं। तो ये बहुत ही यूनिक और नया रेसिपी होता है, हर साल में एक ही बार आता है, तो ये ज़रूर ट्राई करना चाहिए और बहुत ही टेस्टी बनता है गाइस। तो इसे पानी में डाल करके और रखना है और मैं धो करके रखी थी इसे। तो यहाँ पे एक बॉल या फिर कुछ लेना है वैसा बर्तन और फ्लेम को ऑन कर देना है और यहाँ पे डाल करके और कवर कर देना है। तो दो से तीन मिनट के बाद ये देखिए बॉयल आ गया है और कलर भी चेंज हो चुका है। तो फ्लेम को ऑफ करना है और ज़्यादा इसे ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है गाइस। तो देख सकते हैं यहाँ पे कि ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है। तो फ्लेम को कर देना है ऑफ और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देना है और निकाल करके आराम से ही निकालना है। और बहुत ही यमी लगता है गाइस खाने में, तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और यहाँ पे ग्राइंडर जार लेना है और इसमें ये जो फूल है पाकर का फूल उसे डाल करके और ग्राइंड कर लेना है। तो मैं छोटी छोटा वाला मैं कर रही थी बट नहीं हुआ, तो इसमें डाल करके और इस तरह तरीके से ग्राइंड करना है, दरदरा सा, ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं करना है। यहाँ पे कढ़ाई लेना है, थोड़ा सा ऑयल डालना है और इसे डाल करके और भून लेना है। तो तीन से चार मिनट तक अच्छे से भून लेना है इसे। पाकर का फूल को ग्राइंड करके और भूनना है इस तरीके से चलाते हुए। तीन से चार मिनट मतलब पाँच मिनट तक अच्छा से भूनना है फ्रेंड्स, नहीं तो ये अच्छा नहीं लगेगा खाने में। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो पानी था वो बिल्कुल भी सूख करके रेडी हो गया है और ये भुन भी गया है। तो इसे निकाल करके दूसरे बर्तन में रख लेना है।
और यहीं पे कढ़ाई लेना है, इसमें फिर से ऑयल डालना है। गरम हो गया है ऑयल तो यहाँ पे थोड़ा सा जीरा डालना है। और जीरा भी थोड़ा सा भुन गया है तो इसमें प्याज डालना है और इसे थोड़ा सा लाइटली ब्राउन होने तक पकाना है। तो मैं यहाँ पे मैके आई थी फ्रेंड्स, तो यहाँ पे ये मिला तो मैं सोची क्यों ना आप लोग के साथ मैं साझा करूँ। और आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा अगर यदि आप लोग बनाए होंगे तो और झारखंड से होंगे तो। तो यहाँ पे आलू काट करके और डालना है। मैं कवर नहीं हटाई हूँ, कवर के साथ मैं आलू कट करके और डाल रही हूँ। मेरी मम्मी बोली नहीं, कवर रहता है तो आलू का सब्ज़ी थोड़ा ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे चलाते हुए और अच्छा से भून लेना है। अब नमक देना है स्वाद अनुसार और इसे मिक्स करना है। मिक्स करते हुए और इसे कवर करना है एक से दो मिनट तक। तो देखिए यहाँ पे दो मिनट हो चुका है और जो आलू है वो अच्छे से भुन गया है थोड़ा सा। तो इसे चलाते हुए यहाँ पे ग्राइंड किया हुआ मसाला डालना है। लहसुन का पत्ता है, हरी मिर्च, लहसुन और काली मिर्च, जीरा साबुत ये डाल करके थोड़ी सी अदरक। और यहाँ पे पूरा ग्रीन लग रहा है ना गाइस आप लोग को, लेकिन यहाँ पे लहसुन का पत्ता डाल रही थी मम्मी, इसलिए यहाँ पे ये ग्रीन लग रहा है। तो हल्दी पाउडर डालना है और इसे अच्छे से मिक्स करना है। और इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर ज़्यादा लगेगा क्योंकि यहाँ पे लहसुन का पत्ता यूज हुआ है इसलिए। तो इसे कवर कर देना है। इसके बाद इसमें टमाटर कट करके डालना है। मैं यहाँ पे तीन टमाटर डाल रही थी क्योंकि ये फूल भी थोड़ा सा खट्टा लगता है। तो ये छोटा छोटा टमाटर था तो मैं तीन पीस टमाटर यहाँ पे ऐड कर रही हूँ और इसे कवर करके भून लेना है। चार से पाँच मिनट तक अच्छे से भूनना है, तभी आपका जो सब्ज़ी है वो टेस्टी बनेगा। तो यहाँ पे ये फूल को भी यहाँ पे ऐड करना है और अच्छे से इसे भी थोड़ा सा पानी डाल करके और मिक्स करना है। तो ऐसे ऐसे मतलब रेसिपी ट्राई करना चाहिए और खाना भी चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही मतलब यूनिक होता है और बहुत समय बाद ऐसा ऐसा चीज़ मिलता है खाने के लिए, तो ज़रूर ट्राई करना चाहिए। और आप लोग को कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो चलाते हुए अच्छे से भून लेना है। तो देखिए यहाँ पे भुन गया है और तो इसे निकाल करके और दूसरे बर्तन में रख लेना है। तो देखिए यहाँ पे यम्मी यम्मी सब्ज़ी बन करके रेडी हो चुका है। तो आप लोग को कैसा लगा वीडियो देखने के लिए थैंक यू।